जय हिंद सभी pensioner बंधु। आज एक नई ताजी वीडियो आपके लिए मैं लेकर आया हूं, जो कि मुख्यतः sparsh pension का अपडेट तो है ही, जैसा कि मैं सदैव बनाते रहा हूं। आज हम बात करेंगे sparsh PPO number कि इसका क्या दर्शन है, फिलॉसफी क्या है, क्यों ऐसे रखा गया नंबर, जो कि हम सब जान रहे हैं यह बारह नंबर का है PPO number, और यही sparsh PPO आईडी भी बन जाता है। तो आप चाहे आर्मी से हों, नेवी से हों, एयरफोर्स से हों या डिफेंस सिविलियन हो, इन्हीं चारों को sparsh में माइग्रेशन हो रहा है। तो आज इस वीडियो को देखने के बाद आपके मस्तिष्क में बिल्कुल स्पष्टता आ जाएगा और आपका स्वयं का PPO number अगर जनरेट हो चुका है तो उसे याद रखना भी सरल हो जाएगा। तो आइए, यह तो डेडिकेट मैं करता ही हूँ सभी डिफेंस pensioner का, और हम में से अधिकतर लोग इसे sparsh के नाम से ही पजल हो जा रहे हैं, क्योंकि हर लोगों की डिजिटल लिटरेसी अलग-अलग लेवल की है। कुछ अपने आप को सुविधाजनक समझते हैं, अधिकतम लोग सुविधाजनक उम्र के कारण डिजिटल जो ईरा चल रहा उसमें कोप अप नहीं कर पा रहे हैं। और स्वाभाविक भी है, यह एक प्राकृतिक भी है कि हर समय यह दुनिया बदल रही, हर पाँच साल में बदल रही है, और पिछले दो साल तीन साल में तो इतना ज़्यादा बदला, इतना तेज़ी से बदले। इसमें से कई हमारे फौजी लोग हैं जो इसे कोप अप नहीं कर पा रहे हैं, मुकाबला नहीं कर पा रहे हैं। तो हम लोग के कंधे पर ही जिम्मेवारी आ जाती है, जो युवा हैं उन बुजुर्ग लोग को भी मदद करें, चाहे ज्ञान से या समय देकर या जिस प्रकार से भी मदद कर सकते हैं उन्हें मदद करें। इन्हीं लोगों के मदद के उद्देश्य से मैं यह वीडियो बना रहा हूं, जिसमें मैं संपूर्ण जानकारी दूंगा कि पीपीओ आखिर जो पहले PPO number होते थे, एक प्रोग्रेसिव नंबर जनरेट होते थे उस साल के अगेंस्ट, और इस तरह से नंबर दिया जाता था। आज पीपीओ एक लॉजिकल है, यह भी प्रोग्रेसिव नंबर ही है, लॉजिकल है, अलग-अलग डिपार्टमेंट का अलग-अलग सीरीज है। ये सब तमाम बातों पर करेंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी बंधुओं से मैं विनम्र निवेदन करता हूं कि अगर हमारे चैनल में आप आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि देखने वाले बहुत लोग हैं। सब्सक्राइब करें, तभी हमारी Living Happily YouTube channel जो है उसको विकास और उन्नति का एक शुभ अवसर मिलेगा, जिसकी वजह से हम और बेहतर और क्वालिटेटिव वीडियो, बेहतर कंटेंट, बड़ी टीम के साथ हम आपके समक्ष आ सकते हैं। बेहतर एडिटिंग के साथ, बेहतर विजुअल के साथ हम आपके साथ आ सकते हैं। और अगर आपने सब्सक्राइब किया है तो ज़रूर लाइक भी करें, कमेंट करें, अपने सगे संबंधियों के साथ साझा भी करें और बेल आइकन तो ज़रूर ही पुश करें ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे इस विषय से जुड़ी हुई।
अब अगर आपका माइग्रेशन हो चुका है तो निश्चित ही है माइग्रेशन से पहले यह pcda sparsh टीम का प्रथम वर्क होता है, वह आपको sparsh पीपीओ जनरेट कराते हैं। जैसा कि हम सब समझ ही पाए होंगे अभी तक और हमें बार-बार बोलने की जरूरत भी नहीं है कि sparsh एक कंप्रीहेंसिव पेंशन पैकेज है, सीपीपी जिसे कहते हैं, जो कि end to end online system है। और इसे फैसिलिटेट करना है, क्या करना है तो जो पेंशन Defence pension का है इसके इनिशिएशन से लेके डिसबर्समेंट तक, तो यहाँ तक तो आप सब में स्पष्टता आ ही चुका होगा, क्योंकि अब बैंकर की रोल सिर्फ बैंक की भांति ही रह गया है, उनको डिसबर्समेंट से कुछ लेना देना नहीं रह गया। तो sparsh इंप्लीमेंट किया गया है किसके लिए, जैसा कि हमने बताया ही, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स और डिफेंस सिविलियन के लिए। यहाँ आपको एक कमिटमेंट है उनके sparsh के ही मिशन स्टेटमेंट को अगर आप देखेंगे तो पता लगेगा कि वो कमिटेड हैं आर्म फोर्सेस के लिए सिक्योर्ड और रिलायबल डिजिटल प्लेटफॉर्म देने के लिए और सभी पेंशन रिलेटेड एक्टिविटीज़ के लिए। और यह 17 नवंबर 2021 से ही माइग्रेशन शुरू हो गया था और आज 23 लाख और करीब 27,000 तक का माइग्रेशन हो चुका आज जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूं। तो इस तरह से आपको यह पता लगेगा कि sparsh पीपीओ जो है यह 12 डिजिट का है। यह 12 डिजिट, डिजिट में ही आपको जीरो वन सफिक्स कर देना होता है, जीरो टू कर देना होता है अगर फैमिली pensioner है तो यही sparsh यूजर आईडी बन जाते हैं। अब आपको मैं यह बताऊं कि यही यूजर नेम बनेंगे और password भी आप जनरेट कर सकते हैं, या आपको आया ही है। तो लॉजिकल जो इसका मेथोडोलॉजी है, जो फिलॉसफी है, उससे मैं बताने जा रहा हूं। अब यह एक लॉजिकल है, जैसे ई पीपीओ में था, ओल्ड पीपीओ में था, एक अलग-अलग लॉजिक था, तो उससे अलग हटके बनाया गया। तो इस 12 डिजिट में पहला लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो इंडिकेट करता है सर्विस, यानी कि आर्मी, नेवी, एयरफोर्स या डिफेंस सिविलियन है। और दूसरा और तीसरा जो पहला लेटर है वह आपको दिखा देगा, जैसे 1 से 8 तक का है तो 1 से 8 तक में आपको सर्विस पता लग जाएगा कि army, air force, navy, defence, civilian है। जो दूसरा है और तीसरा है, यहां से आपको उनके डिपार्टमेंट का पता चल जाएगा कि उसके अंदर किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, यानी कि ऑफिसर हैं या पीबीओआर हैं। अब मैं एक एक करके आपको लिस्ट बता रहा हूं। जैसे अगर प्रीफिक्स हो रहा उनका पीपीओ 101 से, तो यह मान लीजिए कि वो आर्मी ऑफिसर्स हैं। 102 से है तो आर्मी ऑफिसर्स ही हैं, लेकिन वो एएमसी, आरवीसी, एमएनएस, एडीसी और टीए बटालियन से होते हैं। अगर 201 टू 250 है तो यह आर्मी के पीबीओआर हैं। अब 201 से लेकर 250 तक इनके रिकॉर्ड ऑफिस हैं, करीब 50 के करीब अलग-अलग रिकॉर्ड ऑफिस को 01 से लेकर 50 तक का नंबर दिया गया। मैं लिस्ट जारी किया हूं कि किस रिकॉर्ड के लिए कौन सी नंबर है। अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में भी दीजिए, मैं फिर से एक वीडियो बनाऊंगा या आपके कमेंट का जवाब भी वन टू वन में देने का अवश्य ही प्रयास करूंगा। अगला आता है 301 जो है आर नेवी ऑफिसर्स को मिला है और 401 जो है नेवी के पीबीओआर को मिला है। 501 एयरफोर्स के ऑफिसर को है और 601 एयरफोर्स के पीबीओआर को मिला है। तो इस तरह से अगर आप एयरफोर्स के पीबीओआर हैं तो 601 आपका तो कॉमन होने ही वाला है। और अगर आप डिफेंस सिविलियन हैं तो आपका 402 से शुरू होगा। और 701 I A D I D S Indian Defence Account Services के जो ऑफिसर्स हैं, pcda में जो ऑफिसर्स लोग हैं उनका 701 से है। और 801 जो डिफेंस सिविलियन पीबीओआर यानी कि जो ऑफिसर से कम रैंक वाले हैं उनका है। तो इस तरह से यह 10 कैटेगरी मुख्यतः है। अब एग्जाम्पल भी मैं आपको बता सकता हूं अगर चाहें तो। 240 है, इसका मतलब है कि 240 किसी रिकॉर्ड ऑफिस का, आर्मी के रिकॉर्ड ऑफिस से हो रहा। इसके बाद अगला जो 4 नंबर आता है उनके ईयर ऑफ रिटायरमेंट है। Suppose two G two four zero two zero one nine है, यानी कि वो पर्सन जो है pensioner है 2019 में रिटायर हुए हैं। और उसके बाद 5 नंबर जो है प्रोग्रेसिव नंबर है, यानी कि वही असली PPO number है। तो अब आपको याद रखना बड़ा ही सरल हो जाएगा। सबसे पहला आप 3 नंबर तो याद रख ही लीजिए, आपके कौन से सर्विसेज में है, ईयर आपको याद सदैव रहेगा, बस 5 नंबर याद रखना है। तो इस तरह से आप पांचों नंबर यानी कि 12 नंबर आप याद रख सकते हैं। अब आपको जो लिस्ट है 1 टू 50, जैसे 40 है जो मैं उदाहरण दिया, वो एस सी साउथ रिकॉर्ड को जो बेंगलोर में अवस्थित है रिकॉर्ड ऑफिस उनका है। इसी तरह से ए सी एम टी है उनको मिला है 41, एम ई जी रिकॉर्ड है उनको 22 है, ए ई सी है उनका 36 है। तो इस तरह से अलग-अलग रिकॉर्ड को अलग-अलग मिला है। मैं आपको विस्तार में बता सकता हूँ, बता भी, ए, लिस्ट भी दे सकता हूँ यूट्यूब में। तो यह तो है आपका कि कैसे पीपीओ को पहचानें, पीपीओ को याद रखें। और पीपीओ का इसलिए मैं जोड़ दे रहा हूँ इसके फिलॉसफी पर क्योंकि यही आपका यूजर आईडी भी बनने वाला है। यूजर आईडी से ही आगे की, जैसे आज 23.5 लाख करीब हो चुके हैं माइग्रेट, तो आगे ये माइग्रेशन जारी रहेगा जब तक कि सारे डिफेंस बैंक से माइग्रेट ना हो जाए। तो यह पीपीओ जो है sparsh पीपीओ बड़ा ही अहम भूमिका निभाने जा रहा है। और आप अगर कंप्यूटर में डेस्कटॉप में करते हैं तो वहाँ रिमेंबर करने की सुविधा है, आप अपने यूजर आईडी को, password को रिमेंबर करा सकते हैं। सिर्फ कैप्चा दीजिए और आगे की सारी कार्रवाई कर सकते हैं, जो कि हर साल हर दिन आप अपना पेंशन स्लिप को देख सकते हैं। कई सारी इन्फॉर्मेशन है, टीडीएस देख सकते हैं, अगर आपको कोई ग्रेवियंसेस है ग्रेवियंसेस दे सकते हैं, ग्रेवियंसेस दिए हैं उसका क्या स्टेटस है, ये तमाम चीज़ देख सकते हैं। तभी जब आप सक्सेसफुली sparsh में लॉगिन करेंगे। और लॉगिन के लिए ज़रूरी है कि आपको यह sparsh यूजर आईडी पता चले, और यूजर आईडी के लिए ज़रूरी है कि PPO number पता लगे। तो आज का वीडियो आपके लिए कितना ज़रूरी रहा, अहम रहा, यह आप ज़रूर लिखिए। अगर आप अपने रिकॉर्ड ऑफिस से संबंधित कोई भी इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं तो वन टू वन कमेंट भी कीजिए, और किसी भी प्रकार की कोई विशेष वीडियो चाहिए तो आप अवश्य कमेंट करके लिखिए, मैं वही वीडियो आपके लिए अवश्य ही बनाऊंगा। तत्काल इस वीडियो को ज़्यादा लंबा न करते हुए आप सबों से विदाई लेता हूं और अंत में फिर से आग्रह करता हूं, अगर आपने हमारे वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अवश्य ही सब्सक्राइब करें, और फिर से मिलता हूं, तब तक जय हिंद, जय भारत।